नमस्कार, स्वागत है आपका news world india पर। मैं हूं आपके साथ विशाल मिश्रा। बुलेटिन की शुरुआत करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर से। खबर अमेठी से है, जहां तिलोई विधानसभा के विधायक और राज्य मंत्री मयंकेश्वर शरण सिंह के छोटे भाई का लंबी बीमारी के बाद कल रात लखनऊ के एस जी पी जी आई में निधन हो गया। बीते कई वर्षों से वो लीवर की बीमारी से ग्रसित थे। विधायक के छोटे भाई के निधन की खबर मिलते ही जिले में शोक की लहर दौड़ गई। देर रात उनका पार्थिव शरीर तिलोई स्थित उनके आवास राजभवन पहुंचा, जहां आज पूरे रीति रिवाज के साथ उनका अंतिम संस्कार किया गया। अमरोहा कलेक्टर सभागार में आज ईद उल अजहा के त्यौहार को लेकर डी एम बी के त्रिपाठी और एस पी आदित्य ने हिंदू मुस्लिम समुदाय के धर्म प्रचारकों के साथ बैठक की, जिसमें उन्होंने सभी लोगों से अनुरोध किया है कि आगामी त्यौहार पर शांति व्यवस्था बनाए रखें। साथ ही प्रशासन ने कहा है कि कुर्बानी को लेकर जो भी नियम है उसी के हिसाब से कुर्बानी दी जाए, खुले में कुर्बानी ना की जाए। किसी भी दशा में शहर और जनपद का माहौल खराब नहीं होना चाहिए। बैठक में डी एम एस पी दोनों ने कड़ाई से निर्देश दिए हैं कि शांति व्यवस्था जो भी लोग भंग करेंगे उनके ऊपर सख्त कार्रवाई की जाएगी। खबर बस्ती से है, जहां पैकवलिया थाने के परसा तिराहे पर दो अंतरजनपदीय गांजा तस्करों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। वहीं पकड़े गए गांजा तस्करों के पास से इक्कीस किलो गांजा और दो बाइक पुलिस ने बरामद किए हैं। पकड़े गए गांजा की मार्केट कीमत लगभग बारह लाख रुपए बताई जा रही है। पुलिस के मुताबिक पकड़े गए गांजा तस्कर बस्ती समेत आसपास के जनपदों में गांजा तस्करी करते थे। फिलहाल पुलिस ने आरोपियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है और आगे की कार्रवाई में जुटी हुई है।
चलाए जा रहे अवैध मादक द्रव्यों के खिलाफ अभियान के तहत आज थाना पैकोलिया की पुलिस और जनपद बस्ती की एस ओ जी द्वारा दो अपराधियों को गिरफ्तार किया गया है और उनके कब्जे से इक्कीस किलो नौ सौ ग्राम गांजा और दो मोटरसाइकिल बरामद की गई है। ये बहुत ही अच्छा गुड वर्क है। जो मादक पदार्थ है गांजा, उसकी मार्केट में कीमत लगभग बारह लाख रुपए है और ये अच्छा गुड वर्क हुआ है।
ये पहले भी कभी ऐसे अपराधों में संलिप्त पाए गए थे?
गिरफ्तार अपराधी जो हैं उनके नाम चंद्रेश निषाद पुत्र सोमई निवासी सकरदाहा थाना हरैया और दूसरा जो अभियुक्त है जनक सोनकर पुत्र रामदास निवासी पाकड़टांड़ थाना लालगंज है। इनके आपराधिक इतिहास के बारे में भी हम लोग जानकारी अन्य थानों से कर रहे हैं और जो भी चीज़ें निकल के आती हैं।
फिरोजाबाद में पिछले तीन महीनों से पानी की किल्लत से जूझ रहे कच्चा टुंडला के लोगों ने थाने के सामने स्टेशन रोड पर बैठकर नगरपालिका के खिलाफ जमकर हंगामा किया। वहीं पुलिस ने लोगों को समझा बुझाकर जल्द पानी की समस्याओं को दूर करने का आश्वासन दिया। साथ ही जिसके बाद लोगों ने धरना प्रदर्शन खत्म किया।
टूल्ले में तीन महीने से पानी नहीं आ रहा, समर खराब हो गई है। और वहाँ पे नगर पालिका आते हैं तो ये कह देते हैं चेयरमैन के घर पे जाओ, चेयरमैन के यहाँ आते हैं तो ये कहते हैं नगर पालिका जाओ। तीन महीने से कोई सुनवाई नहीं हो रही है हमारी, इसलिए हमने आज रोड जाम किया है। कोई सुनवाई नहीं हो रही है, कोई नहीं सुन रहा है हमारी, इसलिए किया है क्योंकि हमारी समस्या दूर हो जाए, समर सही हो जाए, इसलिए। और कोई नहीं।
कब से परेशानी आई है पानी की समस्या की?
क्या तीन महीने से समस्या खराब है, तीन महीने से पानी नहीं आ रहा है बिल्कुल भी।
कब से परेशानी है?
पूरा बताए, हमारी बगीचे के पास में समरई तो खराब है गई। हमने कही समरवा समरवा ना रहे, पाइप निकाल के डाल गए, तीन महीना है गई, कोई हमारी सुननो ना। नगर पालिका जाए कहीं तहसील में हुए आए, कहीं चेयरमैन चेयरमैन सुननो ना है बिल्कुल। के पानी हमने कही टंकी को हमारा लगवा दो, वहाँ गोसिया पर टंकी है, तो यो कह रही कि उसमें पैप कम है, बगीचे तक पैप आयो, आगे को पैप ना आती तो टंकी को, हाँ तो उनने यो कह दी हमसे कि पैसा कर ले और तुम्हारा पैप आगे को बढ़वा देंगे। एक गली में है, एक गली में है ना, जाते रहते पाप ना जा रहो।
खबर फिरोजाबाद से है, जहां पिछले छह माह से वेतन न मिलने के कारण आज दो दर्जन से अधिक ठेका सफाई कर्मचारियों ने धरना प्रदर्शन किया। जहां ठेका कर्मचारियों का आरोप है कि पिछले छह माह से नगरपालिका अधिशासी अधिकारी दो चार दिन का झूठा आश्वासन देकर टालते आ रहे हैं। वेतन न मिलने के कारण सफाई कर्मचारियों का परिवार भूखमरी की कगार पर है। वहीं कर्मचारियों का कहना है कि जब तक उनको वेतन नहीं मिलता तब तक वह धरना प्रदर्शन जारी रखेंगे।
पूरी बात क्या, साढ़े पाँच महीने से तनख्वाह नहीं मिली है। माँ से तो पूरा वेतन आ रहा है, यहाँ से यो चेयरमैन नहीं दे रहे हैं। नगर पालिका टुल्ला
अच्छा, आप लोग क्या करते हैं काम?
सफाई का काम है, सफाई कर्मचारी।
मामला ये है सर कि हमारा साढ़े पाँच महीने से वेतन नहीं मिला है और माननीय योगी सरकार और योगी जी हमारा जो भी वेतन दे रहे हैं वो योगी ई ओ साहब की वजह से नहीं डल पा रहा है। ई ओ साहब जब भी उन लोगों को ज्ञापन दिया जाता है, पंद्रह दिन का ज्ञापन दिया था, उन्होंने कहा कि दो तीन दिन में सोचते हैं, दो तीन दिन में फिर दोबारा दिया, फिर भी उन्होंने यही कहा कि दो तीन दिन में सोचते हैं।
ग्रेटर नोएडा के दादरी थाना क्षेत्र में बुधवार शाम एक व्यापारी का ड्राइवर ही उसकी क्रेटा गाड़ी में रखे अठारह लाख रुपए लेकर फरार हो गया। ईस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेस से नीचे आने के बाद व्यापारी टॉयलेट करने के लिए उतरा, तभी ड्राइवर क्रेटा गाड़ी को लेकर फरार हो गया, जिसके बाद व्यापारी की सूचना के बाद पुलिस की दो टीम आरोपी ड्राइवर की तलाश में जुटी। आज पुलिस ने इस पूरे प्रकरण का खुलासा करते हुए आरोपी ड्राइवर सहित उसके अन्य रिश्तेदारों को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने इनके कब्जे से अठारह लाख साठ हजार रुपये भी बरामद किए हैं।
सहारनपुर में अपनी मांगों को लेकर आज अखिल भारतीय पंचायत संगठन के प्रतिनिधिमंडल ने एक ज्ञापन जिलाधिकारी को सौंपा। दरअसल ज्ञापन के माध्यम से मांग की गई है कि गंगोह ब्लॉक में तैनात ग्राम पंचायत अधिकारी और ग्राम विकास अधिकारी का गंगोह ब्लॉक से स्थानांतरण किया जाए। साथ ही ज्ञापन में ये भी मांग किया गया है कि नितिन मलिक, विश्वास, उपेंद्र राणा को गंगोह ब्लॉक में वापस लाया जाए, नहीं तो हमें सात दिन बाद गंगोह ब्लॉक परिसर में अनिश्चित धरना प्रदर्शन करने के लिए मजबूर होना पड़ेगा। खबर सहारनपुर से है, जहां बाढ़ की स्थिति से निपटने को लेकर पुलिस और प्रशासन ने कलसिया नहर पर मॉक ड्रिल का कार्यक्रम किया। इस दौरान नहर में डूबते हुए दो लोगों और दो गायों को बचाया गया। अपर जिलाधिकारी राजस्व रजनीश कुमार ने बताया कि हथनी कुंड बैराज पर बनाई गई बाढ़ राहत चौकी से जिला कंट्रोल रूम पर सूचना मिली कि हथनी कुंड बैराज पर जल स्तर बढ़ने से बाढ़ की स्थिति उत्पन्न हो गई है, जिसके बाद प्रशासन ने बाढ़ में फंसे लगभग डेढ़ सौ लोगों को खाद्य सामग्री भी वितरित किया है। यूपी का जनपद श्रावस्ती बाढ़ प्रभावित जिलों में से एक है, जहां बरसात और नेपाल की पहाड़ियों पर अधिक बारिश होने पर राप्ती नदी उग्र रूप धारण कर लेती है, जिससे जिले में बाढ़ का कहर बरपाने लगता है। इसको लेकर जिला प्रशासन ने पूरी तैयारियां कर ली हैं, जिसके क्रम में आज ए डी एम कमलेश चंद के नेतृत्व में बाढ़ नियंत्रण में लगे अधिकारियों और कर्मचारियों को एन डी आर एफ की ओर से राप्ती नदी के पास स्थित मधवापुर घाट पर मॉक ड्रिल का आयोजन किया गया। सिद्धार्थनगर में राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के निर्देश पर जिले में मॉक ड्रिल किया गया, जहां बाढ़ से बचाव के गुर सिखाने के लिए एन डी आर एफ टीम ने मॉक ड्रिल एक्सरसाइज किया, जिसमें एन डी आर एफ और मेडिकल टीम ने मॉक ड्रिल के माध्यम से लोगों को जागरूक भी किया। बांसी स्थित रानी मोहभक्त घाट पर जिलाधिकारी संजीव रंजन की मौजूदगी में मॉक ड्रिल का आयोजन किया गया। फिलहाल इस बुलेटिन में सिर्फ इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए news world india.